So back to the channel guys, this is Shubham Bajpayee. Here we are with another capsule. Capsule number 26 is here. MP Police Constable GK MP GK Science Current Affair के क्वेश्चन हम यहाँ डिस्कस करते हैं। चूँकि थोड़ा व्यस्तता के कारण मेरा 25 नंबर कैप्सूल के बाद 26 नंबर का कैप्सूल थोड़ा लेट हो गया, उसके लिए हम क्षमा प्रार्थी हैं। लेकिन आज से हम फिर से अपनी कैप्सूल सीरीज़ को कंटिन्यू कर रहे हैं और हम तब तक कंटिन्यू रहेंगे जब तक आपका एग्जाम नहीं हो जाता। हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे MP police constable में अवांछनीय, मतलब जो आ सकते हैं क्वेश्चन, ऐसे क्वेश्चन को हम डिस्कस करते हैं। बहुत ही छांट छांट कर हम प्रश्न आपके लिए लाते हैं जो आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही वो बेल आइकन भी दबा लीजिए ताकि जब भी कोई नया वीडियो अपलोड हो उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल सके। साथ ही ये वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक कर लीजिएगा, देखने के बाद कमेंट करके हमें अपनी प्रतिक्रिया भी जरूर बताइएगा कि क्या आपको अच्छा लगा, क्या आपको अच्छा नहीं लगा। और आप साथ ही इस पीडीएफ को प्राप्त करने के लिए हमारे व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं तो वो भी आप हमें कमेंट में बता सकते हैं। साथ ही अगर ये कंटेंट अच्छा लगता है तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कर सकते हैं। तो बिना किसी देरी के हम यहाँ 10 मिनट में 50 क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। तो अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन बहुत ही छटे हुए हैं, बहुत ही मेहनत करके इस पीडीएफ को बनाया गया है, तो आपकी पेशे खिदमत में हम ये जो है क्वेश्चन लाए हैं, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, इतिहास के पन्नों को पलटते हुए आता है और कहता है कि चांदी का सिक्का टंका किसने चलाया था? तो इल्तुतमिश जो शासक था उसने चांदी का सिक्का टंका चलाया था। चांदी का सिक्का जिसे हम टंका कहते थे उस समय में, वो इल्तुतमिश ने चलाया था। भारत आने वाले प्रथम यूरोपियन कौन थे? तो सबसे पहले सभी को पता है कि चौदह सौ अंठानवे में पहला पुर्तगाली आया था वास्को डी गामा, उसके बाद से और भी यूरोपीय आए, लेकिन पहले यही थे। कौन थे? पुर्तगाली। क्वेश्चन नंबर थ्री की हम बात करते हैं, खिलाफत आंदोलन के संबंध संबंध जो है किस देश से था? तो ये तुर्की में जो है खिलाफत आंदोलन हुआ था। क्वेश्चन नंबर फोर Science से आया है, पके आम में कौन सा विटामिन पाया जाता है? तो विटामिन ए प्रचुर मात्रा में पके आम में पाया जाता है और पक आम को ही हम फलों का राजा कहते हैं। और बादामी आम जो गर्मी के समय में आने लगते हैं, बहुत ही टेस्टी होते हैं, बहुत ही लजीज होते हैं, बहुत सारा एनर्जी, बहुत सारी कैलोरी, बहुत सारी शुगर उनमें होती है, तो हमें उनका सेवन ज़रूर करना चाहिए। क्वेश्चन नंबर पाँच में हम देखते हैं तो आवर्त सारणी का पहला तत्व कौन सा है? तो सभी लोग जानते हैं कि हाइड्रोजन जो है आवर्त सारणी का पहला तत्व है। वर्ल्ड हैप्पीनेस डे रिपोर्ट 2021 में भारत को कौन सा स्थान मिला है? तो एक सौ उनतालीसवीं रैंक भारत को दी गई है वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट 2021 में। हवा में ध्वनि की गति कितनी होती है? तो 331 मीटर प्रति सेकंड हवा में ध्वनि की गति होती है। क्वेश्चन नंबर आठ हम यहाँ पर डिस्कस करते हैं, शरीर का सामान्य तापमान केल्विन में कितना होता है? हम सेट डिग्री सेल्सियस में नहीं पूछ रहे हैं, फ़ारेनहाइट में नहीं पूछ रहे हैं, तो हम यहाँ पे पूछ रहे हैं केल्विन में। तो 310 केल्विन जो होता है हमारे शरीर का सामान्य तापमान होता है केल्विन इकाई में। ठीक है, क्वेश्चन नंबर नाइन की हम बात करते हैं, किसी वस्तु का अधिकतम भार कहाँ पर होता है? तो निर्वात, जिसकी कल्पना है बस की जा सकती है, एक्चुअल में कुछ भी निर्वात नहीं होता है, लेकिन वहाँ पर वस्तु के भार सब सर्वाधिक होता है। क्वेश्चन नंबर टेन, गुरुत्वाकर्षण का सिद्धांत किसने दिया था? तो सर आइजैक न्यूटन के द्वारा गुरुत्वाकर्षण का सिद्धांत दिया गया था। पॉजिट्रॉन का आविष्कार किसने किया था? तो एंडरसन एक वैज्ञानिक थे, उन्होंने पॉजिट्रॉन का आविष्कार किया था। तीन मिनट में हम यहाँ ग्यारह से ज़्यादा क्वेश्चन डिस्कस कर चुके हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की हम बात करते हैं, एक किलोग्राम राशि का वजन न्यूटन में कितना होता है? आपने अभी तक सुना होगा किलोग्राम में, लेकिन अगर उसको न्यूटन में निकालना है तो बस उसमें 9.8 का मल्टीप्लिकेशन कर देंगे तो वो न्यूटन में निकल आएगा। कोई भी किलोग्राम में वजन दिया हो उसमें 9.8 का मल्टीप्लाई करिए तो आपका वजन जो है न्यूटन में निकल आता है। तो एक में हम 9.8 का मल्टीप्लाई करेंगे तो 9.8 न्यूटन जो होता है एक किलोग्राम के बराबर होता है। प्रेरकत्व का मात्र क्या होता है? तो प्रेरकत्व की इकाई जो होती है हेनरी होती है। क्वेश्चन नंबर 14, सापेक्षता का सिद्धांत किसने दिया था? तो बहुत ही फेमस वैज्ञानिक हुए थे जिन्होंने एक समीकरण भी दिया था, ई बराबर एम सी स्क्वायर या E is equal to M C square. तो सापेक्षता का सिद्धांत दिया था अल्बर्ट आइंस्टीन ने। डिस्कवरी प्लस पर इनके ऊपर बहुत सारी डॉक्यूमेंट्री क्रिएट की गई हैं और बहुत ही फेमस जो हैं साइंटिस्ट हैं अल्बर्ट आइंस्टीन, तो इसको आपको याद रखना है। थायराइड ग्रंथि की अधिकतम वृद्धि के कारण आ, होती है, किसकी कमी के कारण होती है? तो आयोडीन की कमी के कारण जो वो घेंगा रोग होता है ना, गले से पूरा एक मांस का लोथरा टाइप का लटकने लगता है, तो वो थायराइड ग्रंथि बढ़ जाती है। तो आयोडीन की कमी से होने वाला ये रोग होता है, जो होता है थायराइड ग्रंथि में अधिकतम वृद्धि के लिए जिम्मेदार होता है। क्वेश्चन नंबर 16 की हम बात करते हैं, रोग मतलब ये रोग का नाम आएगा एथलीट फुट। एथलीट फुट का एक नाम का एक रोग होता है, वो किसके कारण होता है? तो फंगई या कवक के कारण ये रोग होता है, ये आपको याद रखना है। As it is exam exam में कॉपी पेस्ट क्वेश्चन यहाँ से होते हैं, तो आपको बहुत ही ध्यान से इस पीडीएफ को कवर करना है, पूरे इंटरेस्ट के साथ लास्ट तक आपको बने भी रहना है। क्वेश्चन नंबर 17 की हम बात करते हैं, मानव शरीर में विटामिन ए को कहाँ पर संग्रहित किया जाता करके रखा जाता है? तो लीवर में जो है विटामिन ए को संग्रहित करके रखा जाता है। क्वेश्चन नंबर 18 की हम बात करते हैं, पुष्प रहित पौधों को क्या कहते हैं? तो क्रिप्टोगोम्स जो होता है हम पुष्प रहित पौधों को कहते हैं। क्वेश्चन नंबर 19 की हम बात कर लेते हैं, सौर विकिरण किसके द्वारा मापा जाता है? तो पायरोमीटर के द्वारा हम सौर विकिरण को मापते हैं। क्वेश्चन नंबर 20, परमाणु बम किसके द्वारा विकसित किया गया? बहुत ही फेमस होता है परमाणु बम, तो उसके विकसितकर्ता का नाम हमें याद रखना है। तो जे रॉबर्ट ओपनहाइमर जो है इन्वेंटर ऑफ परमाणु बम, एटॉमिक बम के जो हैं इन्वेंटर हैं, खोजकर्ता हैं या विकास इन्होंने उसका किया है। विभवांतर को मापने के लिए किसका उपयोग किया जाता है? तो बोल्ट का उपयोग हम विभवांतर को मापने के लिए करते हैं। क्वेश्चन नंबर 22 आपकी स्क्रीन के सामने है, ब्रायोफाइट किस जगह के अंतर्गत आते हैं? तो ये उभयचर प्राणी होते हैं, ब्रायोफाइट उनको हम कहते हैं। ये भी आपको याद रखना है। ये वन लाइनर ना होते हुए चार ऑब्जेक्टिव आपके सामने आएंगे, उनमें से एक आपको सही ऑब्जेक्टिव सेलेक्ट करना पड़ेगा। तो आप जब पढ़, आप जब इसको पढ़ रखे होंगे तभी जाके आप सही ऑप्शन टिक कर लेंगे, और जो एक बार पढ़ लेता है वो सही ऑप्शन तक भी पहुंच ही जाता है। सूरजमुखी के पौधे का वैज्ञानिक नाम क्या है? बहुत ही फेमस क्वेश्चन। तो हेलियोफाइट जो है सूरजमुखी की सूरजमुखी के पौधे का हम वैज्ञानिक नाम बोलते हैं।
मानव पुरुष की सबसे छोटी कोशिका क्या होती है? तो शुक्राणु। अब इसमें पुरुष की मानव की बस पूछी जाती तो कुछ और आंसर हो जाता, लेकिन यहाँ पे मानव पुरुष पूछा गया है तो मानव पुरुष की सबसे छोटी कोशिका होती है उसके शुक्राणु या स्पर्म अंग्रेजी में हम उसे कहते हैं। 25 क्वेश्चन डिस्कस हो गए हैं हमारे 6 मिनट 25 सेकंड में। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 26 की। मध्य प्रदेश का आधुनिक, अब यहाँ से हमारे एमपी के क्वेश्चन स्टार्ट हो जाएंगे पूरे 25 क्वेश्चन। अभी तक हमने Science की ओर थोड़ा सा जीके क्वेश्चन कवर कर लिया, तो क्वेश्चन नंबर 26 की हम बात करते हैं। मध्य प्रदेश का आधुनिक चाणक्य किसे कहा जाता है? ये क्वेश्चन आपको कहीं नहीं मिलेंगे, बिल्कुल यूनिक क्वेश्चन है, आपको इनको पढ़ के जाना है, ये आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से आप काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो मध्य प्रदेश का आधुनिक चाणक्य जो है हम द्वारका प्रसाद मिश्र को कहते हैं, इसको आपको याद रखना है, ठीक है। मध्य प्रदेश का विधि पुरुष किसे कहते हैं? तो कुंजीलाल दुबे को हम मध्य प्रदेश का विधि पुरुष कहते हैं। रंगों की होली, चूँकि माहौल है होली का, होली की फुहार का, होली की आपको मतलब अग्रणी में बधाई देता हूँ। और होली की बात छिड़ी थी तो मैंने एक पुस्तक का नाम यहाँ पर डाला हुआ है जो होली से संबंधित, तो रंगों की होली एक पुस्तक है जिसको लिखा है माखनलाल चतुर्वेदी ने। चूँकि मध्य प्रदेश से संबंध रखने वाले हैं माखनलाल चतुर्वेदी, तो इनकी जितनी भी पुस्तकों के नाम हैं, जितने भी इनकी ग्रंथ है, रचनाएँ हैं, इन सभी को आप याद करिए के जाइएगा, घुमा घुमा के इन्हीं से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। नर्मदा नदी बहते हुए कहाँ चौड़ाई धारण कर लेती है? मतलब अलग अलग जगह से तो बहती है लेकिन कहीं सक्रिय होती है, लेकिन कहाँ से ये नदी बहुत चौड़ी हो जाती है? तो अलीराजपुर वो जगह है जहाँ से ये नदी चौड़ाई ले लेती है। मध्य प्रदेश में पंचायती दिवस कब मनाते हैं? तो 25 जनवरी को पंचायती दिवस मनाया जाता है। मुल्ला दो प्याजा की मज़ार कहाँ पर है? तो हरदा वो जिला है जहाँ पर दो विधानसभा सीटें हैं, एक टिमरनी एक हरदा। मैं वहाँ पर 30 दिन तक अपने ड्यूटी काल में रहा हूँ। बहुत ही सुंदर जगह है, बहुत ही प्राकृतिक प्राकृतिकता से परिपूर्ण जगह है। तो मुल्ला दो प्याजा की मज़ार वहीं हरदा में बनी हुई है, ठीक है। पुजारा बांध परियोजना कहाँ पर मौजूद है? तो ये टीकमगढ़ में मौजूद है। सुमित्रा महाजन की जो लगातार नौ बार सांसद का चुनाव जीती हैं और लगातार नौ बार इन्होंने चुनाव जीता है लगातार, ये भी, भी इनके नाम पे एक रिकॉर्ड है जिन्हें हम ताई के नाम से जानते हैं। सुमित्रा महाजन की पुस्तक का नाम क्या है? तो मातोश्री उनकी पुस्तक का नाम है। मध्य प्रदेश में इंसुलिन कहाँ पर बनाया जाता है? इंसुलिन की ज़रूरत पड़ती है शुगर शुगर में, और शुगर में ही इसका ज़्यादा उपयोग होता है, इंसुलिन दिया जाता है। तो मध्य प्रदेश में इंसुलिन कहाँ पर बनता है? तो देवास वो जगह है जहाँ पर इंसुलिन बनाया जाता है कारखाने में, कारखाना नहीं या लेबोरेटरी जो भी कहें आप। मेघनगर औद्योगिक क्षेत्र औद्योगिक केंद्र कहाँ पर स्थित है? तो ये झाबुआ ज़िले में स्थित है। भीमगढ़ बांध कहाँ पर पड़ता है? तो ये सिवनी ज़िला जो है हमारा, वहाँ पे ये भीमगढ़ बांध भीमगढ़ भीमगढ़ बांध पड़ता है। प्रबोध पचासा किसकी रचना का रचना है? एक बुक है, एक पुस्तक है जिसका नाम है प्रबोध पचासा, तो उसके रचनाकार जो है वो पद्माकर हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट की हम बात कर लेते हैं। चंबल के अलावा ऐसी कौन सी नदी है जो बीहड़ का निर्माण करती है? तो ताप्ती भी एक नदी है जो बीहड़ का निर्माण करती है कहीं कहीं पे। तो ये आपको याद रखना है, बिल्कुल ही यूनिक क्वेश्चन है। बहुत सारे लोगों ने केवल चंबल पढ़ रखा है, लेकिन अगर ऑप्शन में चंबल नहीं है तो वहाँ पे आपको ताप्ती आंसर लगा के आना है। देश का पहला दिव्यांग पार्क कहाँ पे बनाया गया है? तो ये होशंगाबाद, जिसका नाम नर्मदापुरम कर दिया गया है, वहाँ पे ये जो पहला दिव्यांग पार्क देश का बनाया गया है। नर्मदा तुम कितनी सुंदर हो, वाओ what a line. तो नर्मदा तुम कितनी सुंदर हो, ये पुस्तक का नाम है और इसे लिखा है अमृतलाल बेगड़ ने, ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर 41 डिस्कस कर लेते हैं। सुक्तिमती न, किस नदी का एक अन्य नाम है? तो केन नदी को हम सुक्तिमती के नाम से भी जानते हैं। विदिशा जिले में सिरोंज तहसील किस नदी के नाम, यानी विदिशा जिले में सिरोंज तहसील से किस नदी का उद्गम होता है? तो हमें याद रखना है कि सिंध नदी का उद्गम जो है विदिशा जिले की सिरोंज तहसील से होता है। आ, बात करते हैं प्राणहिता, किस, ये किसी और स्टेट में भी आती थी, सिरोंज तहसील को काट के विदिशा में जोड़ा गया है, तो उसके पहले किसी और स्टेट में आती थी, वो मुझे याद नहीं आ रहा है, आप देख लीजिएगा। प्राणहिता किस दो नदी के संगम को कहा जाता है? तो वर्धा और बैनगंगा जहाँ पर मिलती है उसके संगम को हम प्राणहिता के नाम से जानते हैं। चूलिया जलप्रपात किस नदी पर मौजूद है? तो चंबल नदी पर हमारा, चा से चंबल, चा से चूलिया, तो चूलिया जलप्रपात जो है चंबल नदी पर मौजूद है। कौन सी जनजाति अपने आप को द्रविड़ का वंशज मानती है? तो बैगा वो जनजाति है जो अपने आप को कहती है कि हम द्रविड़ के वंशज हैं। भील जनजाति का समूह आर्थिक एवं सामाजिक दृष्टि से क्या है? तो वो शिकारी और योद्धा है, ये अपन सभी जानते हैं। तीर कमान से लड़ने वाले शिकारी हैं और तीर कमान से लड़ते भी हैं और तीर कमान से शिकार भी करते हैं। तो भील वो जनजाति है जो सामाजिक दृष्टिकोण से शिकारी और योद्धा है। क्वेश्चन नंबर 47 हम यहाँ पर लेते हैं। खेलो इंडिया यूथ गेम्स का आयोजन मध्य प्रदेश में कब किया जाएगा? ये क्वेश्चन डेफिनेटली एग्जाम में आ सकता है, तो ये 2022 में इसका आयोजन किया जाएगा। जीरन महल कहाँ पर स्थित है? महलों के नाम भी वो वो पूछे जाएंगे आपसे जो आपने कभी सुने नहीं होंगे, एग्जाम का ये फंडा है, तो ये आपको याद रखना है कि जीरन महल जो है नीमच में स्थित है। दो भिन्न पदार्थों के अणुओं के मध्य लगने वाले बल को क्या कहते हैं? तो वो असंजक बल होता है। और दो दो सेम पदार्थ मतलब दो समान पदार्थों के मध्य लगने वाले अणुओं के बल को हम ससंजक बल एवं दो भिन्न पदार्थों के मध्य लगने वाले बल को हम असंजक बल कहते हैं। ये परिभाषाएं होती हैं ससंजक बल और असंजक बल की, तो ये आपको याद रखना है। मध्य प्रदेश राज्य पर्यटन नीति कब आई? तो ये 2012 में आई। तो ये थे हमारे 50 क्वेश्चन जिनको हमने फिनिश किया 11 मिनट 27 सेकंड में। कैसे लगे आपको ये क्वेश्चन आपको कमेंट करके जरूर बताना है। वीडियो को लाइक करना नहीं भूलना है। बहुत मेहनत लगती है पीडीएफ तैयार करने में, क्वेश्चन छांटने में, फिर आप तक उसको पहुंचाने में। तो इस मेहनत का प्रतिफल आप मुझे लाइक करके जरूर दीजिएगा। आज की वीडियो में बस इतना ही। जय हिंद, जय Bharat and happy Holi to all of you, all my family, all the subscriber of SB studio. सभी के लिए ये होली उसके जीवन में रंगों से भर दे, ऐसी हमारी कामना है। आज की वीडियो में बस इतना ही। जय हिंद, जय भारत।